एक भारत प्रसाद शुक्ला कोई विद्वान आए थे। उन्होंने कहा था कि मैं तीन दिन यहाँ रुकूँगा, अगर किसी को विश्वास न हो कि अर्कवंशी लोग Suryavanshi Kshatriya हैं तो हमसे बहस कर सकता है। उनके
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Suryavanshi Dhamaka पर। तो साथियों, आज हम आपको लेकर आए हैं एक ऐसे महापुरुष से मिलवाने जो कि अर्कवंश क्षत्रिय समाज के एक महान योद्धा रह चुके हैं। इन्होंने अपने जीवन काल में इतना संघर्ष किया, तो चलिए आइए इन्हीं से इनके जीवन पर जो इन्होंने संघर्ष किया उसकी कहानी को हम लोग जानते हैं। जी आदरणीय जी, आपका परिचय जानना चाहते हैं।
हमारा नाम Gokran Singh Arkvanshi है और निवास स्थान बछीटा, थाना और तहसील संडीला और जनपद हरदोई है। और मैं बहुत ही साधारण परिवार में पैदा हुआ। मुश्किल से परिवार का गुजारा होता था। और ढिकुन्नी में पंडित वसनेश जी के द्वारा चलाया। अटल जी के वो बड़े परम मित्र थे। अटल जी संडीला में संघ के प्रचारक होकर के आए थे। तो पंडित वसनेश त्रिपाठी का उनका बड़ा साथ था। उसके बाद में वचनेश त्रिपाठी जी राष्ट्र धर्म प्रकाशन में लखनऊ अटल जी ने बुला लिया। तो अब विद्यालय चलाने की समस्या थी, तो अध्यापक तो और थे, लेकिन फिर वचनेश जी ने हम ही पर विश्वास करके और विद्यालय के संचालन का भार सौंपा। मैं वहाँ पढ़ाता था और मैं जैसे ही वहाँ पहुँचा, हमने एक नई बात शुरू की। स्कूल का जो फार्म था ऐसा पड़ा रहता था। हमने क्या किया कि उसको एक बलदेव भाई थे, उनको बटाई दे दिया ढिकने के ही, और उससे अरहर, मक्का इस प्रकार से पैदा होने लगा। इससे कुछ वहाँ के जवार के लोगों में हमारे प्रति विश्वास बढ़ा। फिर हमने विद्यालय के लिए मतलब जितना हो सका वो किया। और आ, आगे चल कर के उसी विद्यालय में दो तीन साल के बाद शायद पैंसठ छियासठ का सत्र था, तो जनेऊ कांड हुआ। एक ने अपने समाज का एक लड़का का शादी हुई थी, वो जनेऊ पहनता था और कुछ लोगों ने तोड़ दिया। फिर उसमें खैराती खेरे के लोग आए और जिन्होंने ऐसा किया था उनके साथ भी उन्होंने अभद्र व्यवहार किया। फिर स्कूल तरफ से रिपोर्ट हुई और उधर से रिपोर्ट हुई। उस मामले में एसपी तक आए थे और राजेंद्र सिंह जो पूर्व बहुत पूर्व विधायक थे, वो सब मिल करके मामला फिर शांत कर दिया। उसी दौरान ऐसा था, एक दरोगा जी आए तो उनसे कुछ वहाँ के लोगों ने, झिकन्नी के लोगों ने पहले तो हमारे विषय में बताया कि झगड़े की जड़ यही लड़का है। उसके बाद में उन्होंने कहा कि साहब खैराती खेरे के लोग जो हैं आकर के बड़ा यहाँ गुंडई किया। तो इसी बात को लेकर बाबा लालता दास जी ने कहा कि भाई ऐसा है, हमारे समाज के जो सबसे बड़े नेता थे बाबा मूलचंद सिंह जी, उसको खैराती खेरे वालों ने सन उनचास पचास में अपने यहाँ बुलाया था और यानी हम तो नहीं थे, हम उन लोगों के द्वारा बताई बात बता रहे।
जी।
वह बहुत विशाल सभा हुई और उसमें ब्राह्मणों ने अपने लोगों को जनेऊ पहनाए थे। हमारे वसीटा से भी दो लोग जनेऊ पहन करके आए थे। उसके बाद में हुआ ये कि जगह जगह लड़ाई झगड़ा भी हुए। लोग बर्दाश्त नहीं कर रहे थे कि इस जाति के लोग यज्ञोपवीत धारण करें या अपने को Suryavanshi Kshatriya कहें। लेकिन उस मीटिंग में एक भारत प्रसाद शुक्ला कोई विद्वान आए थे, उन्होंने कहा था कि मैं तीन दिन यहाँ रुकूंगा, अगर किसी को विश्वास न हो कि अर्कवंशी लोग Suryavanshi Kshatriya हैं तो हमसे बहस कर सकता है। उनके पास तो हमें किताबें थी। बहरहाल ये हुआ, इसी को लेकर के झगड़ा, लेकिन खैर मामला वो शांत हुआ। तो बाबा लालता दास छुटकऊ सिंह जी खैराती खेरे, मैं वो कल्याणपुर के, और खैराती खेरे छुटकऊ सिंह जी, और दुलारे दास ठेकेदार ढिकुन्नी के।
जी जी।
सब लोगों ने बैठ करके तय किया कि एक मीटिंग की जाए।
जी जी।
तो हमने उन लोगों से कहा कि मीटिंग की जाए, लेकिन जहाँ ये मामला हुआ है मीटिंग वहीं होनी चाहिए।
जी।
तो लोगों ने कहा भाई ये तो ज़िम्मेदारी आपकी है। हमने खैर अपनी प्रबंध समिति को राज़ी कर लिया, स्कूल हमको मिल गया, मीटिंग हुई और इतनी मीटिंग हुई जितनी हमको उम्मीद ही नहीं थी कि इतने लोग इकट्ठा हो जाएँगे।
जी।
वर्तमान जो विद्यालय है वो नहर किनारे का जो बाग है, पता नहीं इसमें अब है कि नहीं है, और उस समय सड़क नहीं थी, गलियारा था जो संदीला से और अतरौली तक जाता।
जी।
तो वो जब वो स्कूल भर गया और वो बाग भर गया, उसके बाद सड़क पर भी हज़ारों आदमी खड़ा हुआ।
जी।
मैं बिल्कुल नया था और मीटिंग का संचालन कर रहा था। तो समस्या यह थी कि हम बोलें कैसे,
जी।
लोगों को संबोधन कैसे करें। तो लाला मांगू ठेकेदार थे बुढ़े दुलारे दास जी, उनका सब था बचुआ, हर समय बचुआ कहा करते थे।
जी।
हमसे कहना बचुआ ऐसा है जो तुमको कहना हो वो लिख लो कागज़ पर और फिर पढ़ देना, धीरे धीरे बोलने लगोगे। हमने ऐसा ही किया। उस मीटिंग में पहली हमने जो बात रखी वो ये रखी कि बड़े कहे जाने वाले लोग या समाज के अन्य लोग जो है, हम लोगों से कुछ ऐसे काम कराते हैं जिससे हमको नीचा समझा जाता है। आज से हम वो काम नहीं करेंगे। सभी से हमने हाथ उठाए, लाखों लोग जो उसमें इकट्ठा थे सबने उठाया कि नहीं करेंगे। हमने कहा भैया परेशानी आएगी, लोग हमको आपको परेशान करेंगे, क्या वो परेशानी झेलने के लिए आप तैयार हैं? लोगों ने कहा सहर्ष जीवन देने को तैयार। दूसरी बात फिर हमने रखी कि यह शादी ब्याह जो आप करते हो, वो माँ जो नौ महीने पेट में रखती है वो पाए नहीं पूछ पाती, तो ब्याह अधूरा होता है। तो ब्याह अधूरा न करो। लड़के को, दूल्हे को चाहे बैलगाड़ी पर ले जाओ, बैलगाड़ी न हो तो साइकिल पर ले जाओ, लेकिन वो लड़के की दरवाजे पर पहुँचे और माँ उसके पाँव पूजे, तभी वो विवाह समझ लो संपूर्ण। इस पर भी लोगों ने हाँ कर दी।
इसके बाद ये आया, हमने कहा कि हर व्यक्ति, हर समाज किसी महापुरुष को लेकर के आगे बढ़ता है।
सही
हमारे समाज में भी ऐसे महापुरुष हुए हैं कि शायद दूसरे समाजों में नहीं हुए हैं।
बिल्कुल।
ऐसा क्यों? अवध गजेटियर सरकारी ग्रंथ है, वो ये बताता है कि हरदोई, बिलग्राम, सवायजपुर, कन्नौज, लखनऊ, सीतापुर, ये सभी मुसलमानों के कब्जे में आ चुके थे। लेकिन संडीला एक ऐसा राज्य था जिसको कि मुसलमान कब्जे में नहीं कर पाए। बहुत समय तक वो विचार करते रहे कैसे आक्रमण किया जाए। तो दिल्ली का जो बादशाह था उसका एक सिपाही सालार सेनापति था मखदूम मखदूम अलाउद्दीन। उसने कहा कि संडीला पर हम चढ़ाई करेंगे और जीतेंगे, लेकिन शर्त ये है कि अगर हम जीत जाएं, मर जाएं तो कोई बात नहीं, अगर हम जीत जाएं तो संडीला का राज्य हमको दे दिया।
जी।
बादशाह ने मंजूर कर दिया और उसने चढ़ाई की, उसमें हमारी हार हुई। तो जब हार होने के बाद उन लोगों ने हमारे समाज को इतना कुचल दिया कि लोग Suryavanshi से कहीं अर्कवंशी, कहीं अर आरक, इस तमाम नामों से लोग जानने लग गए और जीवन धीरे धीरे गरीबी की रेखा के नीचे लोगों का। तो यही ये सब समस्या थी। तो हमने कहा कि भैया ऐसा है, हम चाहते हैं उस महापुरुष की जिसने संडीला में को बसाया था और उसके बच्चों ने, पोतों परपोतों ने इतने लंबा संघर्ष झेला, तो हमारी इच्छा है उसकी मूर्ति यहाँ लगनी चाहिए। सभी लोगों ने कहा कि हाँ, मूर्ति उसकी लगेगी। उसी मीटिंग में रामनगर के हमारे समाज के सबसे बड़े धनवान खेतीवान श्री चंद्रभाल सिंह जी ने ये प्रस्ताव रखा था कि नीमसार में हमारा धर्मशाला थोड़ा सा बना है, अधूरा है, उस पवित्र स्थान में धर्मशाला बनना चाहिए।
तो सर्वसम्मति से तय किया गया कि हाँ मूर्ति बाद में लगाई जाएगी, पहले वो धर्मशाला कुछ लोग चंदा देने को वादा भी कर चुके थे, वो बनाया जाए। उसके बाद में ये तय किया गया कि समाज में हम एक ऐसा माहौल खड़ा करें, घर घर जा कर के अपने इतिहास को अपने लोगों से ही नहीं अन्य लोगों से भी हम बताएं कि हमारा ये इतिहास है। इसलिए लड़ाई झगड़ा जो हम लोग समझेंगे कि वास्तव में इनका इतिहास अच्छा है और लड़ाई झगड़ा में मुसलमानों के साथ हारने से इनकी दुर्गति हो गई, तो हमारे प्रति लोगों को एक हमदर्दी पैदा हो और उस हमदर्दी से ये होगा कि जो तमाम लड़ाई झगड़ा होंगे वो नहीं होंगे। खैर, ये तय कर लिया गया कि अपनी तरफ से हम प्रचार करेंगे और किसी लड़ाई नहीं करेंगे। लेकिन जैसे ही हमारे लोगों ने हम लोगों कहने से वो काम जो हमने बताया कि लोग कराते थे जिनसे हम नीचे समझे जाते थे, वो बंद किए। बंद करने में भी बड़ा संघर्ष करना पड़ा। लोग जगह जगह परेशान करते थे, हम लोग जाते थे, समझाते थे, और जो नहीं समझते थे तो अपने लोगों को ये भी ट्रेनिंग देते थे कि किसी को मारने जाओ नहीं, लेकिन कोई मारने आवे और तुमको अगर गुलाम बनाने आवे तो दौड़ना नहीं। ये शिक्षा एक पूर्ण रूप से थी। अब मिसाल तौर पर हम बता दें, उसी समय उसके अगले साल एक शादी हुई थी, कौड़िया से बारात गई थी, हजियापुर है भरावन के पूरब में, बसैया वगैरह के पास। वहाँ लोग कौड़िया वाले थोड़ा मजबूत थे तो म्याना भी ले गए थे। उस समय हमारी ही बिरादरी नहीं, दो तीन कौमों को छोड़ करके बाकी कोई म्याना पर बैठ नहीं सकता था। जैसे आज भी आप अखबारों में पढ़ते होंगे कि पश्चिम में घोड़े पर नहीं चढ़ने देते हैं, बड़े कहने वाले लोग अभी गरीबों को और हरजने को घोड़े पर चढ़ कर के बारात नहीं लाने देते हैं। काम कांड ऐसे हो चुके हैं। तो उस समय ऐसा हुआ कि जब अपनी बारात गई तो आ, लोगों ने उनका मैना तोड़ दिया और मारा पीटा।
जी।
लोग हम जाते कहाँ, वहाँ के लोगों के पास आए, बसहिया के लोगों के पास, वो लोग हमारे यहाँ स्कूल आए। हमने कहा अच्छा। हम थाने गए, एक दरोगा जी थे शिरोमण सिंह चौहान, हम नाम हमको अब भी याद है क्योंकि उनकी लड़की हमारे यहाँ पढ़ने आती थी, तो बड़ा हाँ प्रेम रहा। उनसे हमने पूछा साहब ऐसा ऐसा मामला, तो उन्होंने कहा कि आप यशवी के यहाँ चले जाइए और जाकर के ये लिखित दे लीजिए कि साहब शादी हो गई है, लेकिन अभी गौना बाकी है, फला दिन गौना होना है और हमारी सुरक्षा व्यवस्था। खैर यशवी ने आदेश कर दिया, हम अपने कुछ साथियों के साथ गए थे और बारात गई वहाँ। अच्छा हुआ ये, वहाँ किसी ने हड़कंप मचा दिया कि कोई थे बहुत बड़े डकैत, जिनके पास लोग कहते हैं स्टैंड गन एक नहीं कई थी। तो मालूम हुआ कि लोगों ने उनको लगा दिया है। तो दरोगा से ये बात बताई गई, अपने लोगों में हवा फैल गई। तो बसहिया में बिना कहे, यानी मैंने किसी से कहा नहीं या बारात वालों ने भी नहीं कहा, बसहिया में करीब चार हजार आदमी, यानी जैसे जो हो सकता था, लाठी डंडा जो कुछ जिसके पास था, लेकर के चार हजार आदमी इकट्ठा। जब दरोगा जी ने देखा, कहा मास्टर साहब ये क्या कर रहे हो? हमने कहा कि दरोगा जी हम केवल प्रदर्शन करेंगे और अगर कल नहीं अगर कोई बात हो जाएगी तो आपको गिरफ्तार हमें करना पड़ेगा। हमका साहब कुछ नहीं होगा, केवल हम अपने हमको जो अपमानित किया गया है हम दिखाना चाहते हैं कि हम भी हैं, हमारे भी ताकत है। आप अगर आप हमसे छोटे भाई का व्यवहार नहीं करोगे तो हम आपके साथ बड़े का ही व्यवहार नहीं करेंगे। खैर दरोगा जी ने कहा कि हम लोग पूरी तरह से हैं। बाई चांस हुआ ये डकैत था, वो आ, पहले एक पार्टी चलती थी जिससे भाजपा बनी जनसंघ। तो जनसंघ ने गोवध आंदोलन छेड़ा था, जेल में बंद थे, हम भी गए थे। हमारे गांव के बहुत लोग, हमारे यहाँ ठाकुर साहब हरनाथ सिंह जी की अगुवाई में यहाँ से बहुत लोग, हमारे अपने बिरादर रामलाल जी नेताजी, बहुत लोग यहाँ से गए हुए थे। उसमें से हमारा परिचय हो गया, वो परिचय भी वो भूला नहीं था। जब उसको ये मालूम हुआ कि ये बारात गोकर्ण जी ला रहे हैं तो वो आ गया।